राधे राधे दोस्तों, आज मैं आपके सामने केवल 2 चम्मच घी, गेहूं के आटे और ढेर सारी सब्जियों के साथ ऐसी डिलीशियस रेसिपी शेयर करने जा रही हूं जो आपके बच्चों की फेवरेट होने वाली है। आप उन्हें टिफिन में दीजिए, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी दीजिए, वे इसे खाने से कभी भी मना नहीं करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 1 कप गेहूं का आटा लिया है, उसमें नमक डालेंगे 1/4 छोटा चम्मच। यहाँ पे मैंने pizza मसाला लिया है, जो मिक्सअप आता है ना, वो लिया है, और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब हमें इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाकर तैयार कर लेना है। दोस्तों, आप चाहे तो गेहूं के आटे की जगह मैदा भी ले सकते हैं और इसमें घी का मोयन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं ना, बस वैसे ही आटा लगाकर तैयार करना है। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी लिया है। घी को हमें आटे में अच्छी तरह से मैश कर देना है, जिससे हमारा जो आटा है वो सॉफ्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं, इस तरह से आटा लगाकर तैयार करना है। अब हम इसे ढक देंगे 10 मिनट के लिए, जब तक कि हम बाकी की तैयारी करते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक पैन में 1 चम्मच बटर लिया है। आप चाहे तो इसकी जगह घी या तेल ले सकते हैं। बटर डालते समय गैस की फ्लेम को एकदम स्लो ही रखिए। अब यहाँ पर मैंने 1 चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है और 1 ही चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक लिया है। उन्हें हमें डाल देना है और हमें इन्हें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। जब तक हमारी जो लहसुन और अदरक है उनमें थोड़ा सा कलर ना आ जाए तब तक हमें इन्हें फ्राई करना है। अब यहाँ पर मैंने 2 बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के। शिमला मिर्च ली है एक, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। और यहाँ पे मैंने 2 छोटे साइज़ की गाजर ली है बारीक कटी हुई, इन्हें हमें डाल देना है। अब हमें मीडियम फ्लेम में इन सभी सब्जियों को फ्राई कर लेना है। थोड़ी देर फ्राई करने के बाद अब यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी ली है, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। दोस्तों, यहाँ पर आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। सब्जियों को थोड़ा सा फ्राई करना है। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालिए और नमक डालने के बाद हमें इसे 1 से 2 मिनट और फ्राई कर लेना है। यहाँ पर हमें सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा ही पकाना है। सब्जियाँ अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद यहाँ पे मैंने इसमें pizza मसाला डाला है 1 बड़ा चम्मच और चिली फ्लेक्स डालेंगे आधा चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, अब यहाँ पर मैंने 3 उबले हुए आलू लिए हैं। अब आलूओं को हमें अच्छी तरह से मैश करते हुए सब्जियों में डाल देना है।
दोस्तों आप इसमें चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी आलू डाल सकते हैं। आलू को डालने के बाद आलू को हमें सब्जियों के साथ अच्छे से मैश करते हुए मिक्स कर देना है। अब यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम लिया है, जो टोस्ट आते हैं ना, 4 टोस्ट को मैंने मिक्सर में चला लिया है, तो हमारा ब्रेड क्रम तैयार हो गया है। ब्रेड क्रम से अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। ब्रेड क्रम को भी हमें अपने हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स होने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने जो शेजवान चटनी आती है ना वो ली है। आप चाहे तो इसकी जगह सोया सॉस, चिली सॉस या फिर थोड़ा सा टोमेटो सॉस को मिक्स करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने 1 चम्मच और आधा चम्मच शेजवान चटनी ली है, उसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इसे आप ज़रूर डालिए, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने चीज़ लिया है, जिसे मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। आपके पास कोई भी चीज़ है आप उसे ले लीजिए। अब हमें थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेकर इस तरह से उसे लोई का शेप देना है और इसे हमें अब थोड़ा सा हाथों में फैला लेना है। अब इसके बीच में हमने जो चीज़ के कट करके रखे थे उन्हें डाल देना है। चारों तरफ से आलू और सब्जियों के मिक्सचर से हमें इसे सील कर देना है। आप इसे अच्छा सा गोल शेप दे दीजिए, जैसे हम लड्डू बनाते हैं ना, लड्डू का शेप आप इसे दे दीजिए। दोस्तों यदि आपके पास नॉर्मल चीज़ है या फिर आपके पास चीज़ स्लाइस है, आप उसका यूज़ भी इसमें कर सकते हैं। इसी तरह से हमें सभी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेनी है। यहाँ पर आटा भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। हमें इसे एक बार फिर से मैश कर लेना है। मैश करने के बाद हमें इसकी एक लोई बनाकर तैयार करना है। यहाँ पर मैं थोड़ी बड़ी ही लोई बनाकर तैयार कर रही हूँ। अब हमें लोई में थोड़ा सा गेहूं का आटा लगा लेना है। अब हमें इसे बेल लेना है। इसे मैं थोड़ा बड़े साइज़ की रोटी बेल कर तैयार कर रही हूँ। हमें इसे बहुत ज़्यादा ना मोटा रखना है ना ही बहुत ज़्यादा पतला। अब इस तरह का आप एक ढक्कन ले लीजिए और इससे आप कट कर लीजिए। आप चाहे तो छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर भी रोटी बेल सकते हैं। अब हमें इसके अंदर हमने जो सब्जियों के बॉल्स बनाकर रखे थे उसे रख देना है। दोस्तों आपके बॉल्स जितने बड़े हैं आप उसके अकॉर्डिंग ही रोटी बेल लीजिए और हमें इसे अच्छी तरह से सील कर देना है। इसे मैं यहाँ पर गोल ही बना रही हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक बॉल बनाकर तैयार कर ली है। इसी तरह से आप सभी बॉल बना लीजिए। दोस्तों अब यहाँ पर मैंने अप्पे पैन लिया है, उसमें हमें थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देना है और सभी बॉल्स को हमें इसमें रख देना है। दोस्तों आपको लग रहा होगा ये बॉल बड़ी है, ये अप्पे पैन में नहीं सिक पाएगी, लेकिन ये अच्छे से सिक जाएगी। बस हमें अप्पे पैन को ढकना नहीं है, हमें इसे इसी तरह से खुला ही पकाना है। ऊपर से आप थोड़ा सा तेल को ग्रीस कर दीजिए। अब हमें इसे अलटते पलटते हुए बढ़िया तरीके से सेक लेना है। बस हमें इसे ढकना नहीं है।
चारों तरफ से आप इसे अलटते पलटते हुए सेक लीजिए। यहाँ यदि आपके पास अप्पे पैन नहीं है तो आप बॉल्स को थोड़ा चपटा कर लीजिए और टिक्की के जैसे आप इसे तवे पे भी सेक सकते हैं। यहाँ पर सभी बॉल्स में बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। अब हमें गैस को बंद कर देना है। तो लीजिए, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस गेहूं के आटे और ढेर सारी सब्जियों के साथ हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, विश्वास मानिए। आप इसे एक बार अपने बच्चों को बनाकर ज़रूर खिलाइए, वे हर बार इसी की डिमांड करेंगे। दोस्तों, जब भी आप घर में छोटी मोटी पार्टी करते हैं, बर्थडे पार्टी करते हैं, किटी पार्टी करते हैं, तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। ट्राई करने के बाद यदि आपको रेसिपी पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन की बटन भी दबाएं, जिससे कि मेरे नए वीडियो की अपडेट आप सभी को मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री कृष्णा।